ओम नमो भगवते वासुदेवाय। आज हम आषाढ़ मास के शुक्ल पक्ष की विष्णु शयनी एकादशी व्रत कथा को सुनेंगे। इस एकादशी को पद्धा या देवशयनी एकादशी के नाम से भी जाना जाता है। और साथ ही हम जानेंगे इस व्रत को कब रखा जाएगा और इस व्रत के पालने का समय क्या होगा। इसी देवशयनी एकादशी व्रत के दिन से चतुर्मास व्रत भी प्रारंभ हो जाता है। चतुर्मास के व्रत और नियम के बारे में जो भगवान श्री कृष्ण ने युधिष्ठिर को सुनाई है, उसे हमारी दूसरी वीडियो के माध्यम से सुने। सबसे पहले हम श्री नारायण विष्णु भगवान के चरण कमल का ध्यान करते हुए इस व्रत कथा को सुनते हैं। युधिष्ठिर ने कहा, हे भगवान, आषाढ़ मास के शुक्ल पक्ष की एकादशी का क्या नाम है और क्या महात्म्य है? उस दिन किस देवता की पूजा किस विधि से करनी चाहिए, कृपया यह बतलाइए। भगवान श्री कृष्ण ने कहा, इसके विषय में भी एक आख्यान प्रसिद्ध है, जिसको नारद ने अपने पिता ब्रह्मा जी से जाना था। ब्रह्मा जी ने कहा, हे पुत्र, तुमने उचित प्रश्न किया है, क्योंकि एकादशी से उत्तम कोई दूसरा व्रत नहीं है। पापों से मुक्त होने के लिए यह व्रत अत्यंत ही उत्तम है। जो मनुष्य इस व्रत को नहीं करते हैं, वे अवश्य ही नरक के भोग के अधिकारी होते हैं। आषाढ़ मास के शुक्ल पक्ष की एकादशी का महात्म्य ध्यान पूर्वक सुनो। इस व्रत को किस प्रकार करना चाहिए? आषाढ़ मास के शुक्ल पक्ष की एकादशी का नाम पद्धा एकादशी है। इस व्रत के करने से भगवान अत्यंत ही प्रसन्न होते हैं। यह कथा पौराणिक है, जिसके सुनने और कहने से घोर पाप भी छूट जाते हैं। सूर्य वंश में एक चक्रवर्ती सत्यवादी अत्यंत ही प्रभावशाली मानधाता नामक राजा उत्पन्न हुआ। वह अपनी प्रजा का पालन पुत्र के सदृश करता था। उसने बहुत दिन तक राज्य किया। किसी कारणवश पूर्व कर्म के फल से उसके राज्य में जल वृष्टि न हुई, जिससे क्षुधा से पीड़ित होकर उसकी प्रजा अत्यंत ही कष्ट को प्राप्त हुई और अन्न भाव से यज्ञ एवं वेदाध्ययन आदि सभी धर्म कार्य उसके राज्य में बंद हो गए। कुछ काल के उपरांत क्षुधा से व्याकुल प्रजाजन आपस में सम्मति करके राजा के पास गए और हाथ जोड़कर अत्यंत ही नम्रता के साथ उनसे कहा, हे महाराज, सभी सृष्टि का मूल कारण वर्षा के न होने से आपकी सारी प्रजा क्षुधा से व्याकुल होकर तड़प रही है। हे राजन, अब आप कोई ऐसी युक्ति करिए जिससे सभी प्रजा कष्ट से निवृत्त हो जावे। इस प्रकार प्रजा के दीन वचनों को सुनकर राजा ने कहा, आप सब लोग सत्य ही कह रहे हैं। अन्न उत्पन्न का मूल कारण वर्षा ही है, जिसके न होने पर ही आप लोगों को इस प्रकार का कष्ट उठाना पड़ रहा है। यह दोष बिना राजा की त्रुटि के उत्पन्न नहीं होता, परंतु मैंने बहुत विचार करके देखा है कि मेरी किस त्रुटि से आप लोगों को यह कष्ट सहना पड़ रहा है, परंतु मेरी समझ में कुछ त्रुटि समझ पे नहीं आती, तब भी मैं इस कष्ट के निवारण करने के हेतु प्रयत्न कर रहा हूँ। इस प्रकार प्रजा को समझाकर राजा ने प्रेम पूर्वक पूजन किया और कुछ मनुष्यों को साथ लेकर वन को चला गया और वहाँ पर राजा ब्रह्मऋषियों के आश्रम में घूमने लगा। एक दिन घूमते घूमते ब्रह्मपुत्र एवं अत्यंत ही प्रतापी और तेजस्वी महर्षि अंगिरा के आश्रम पर जा पहुँचा। वहाँ पहुंचकर राजा अपने वाहन का त्याग कर उनके निकट गया और हाथ जोड़कर महर्षि को प्रणाम किया। महर्षि ने भी राजा को स्वस्ति वाचन पूर्वक आशीर्वाद देकर उनका कुशल मंगल ज्ञात किया और आने का कारण पूछा। तब राजा ने कुशल मंगल कहने के पश्चात अपने आने का कारण कहा, हे महाराज, मैं धर्म पूर्वक सुचारू रूप से अपनी प्रजा का पालन पुत्रवत करता था, परंतु नहीं मालूम मेरे पूर्व कर्म के किस पाप के कारण मेरे राज्य में तीन वर्ष से बराबर वर्षा नहीं हो रही है, जिससे मेरी प्रजा अत्यंत ही कष्ट भोग रही है। यही पूछने के निमित्त और अपनी प्रजा को कष्ट से छुड़ाने के लिए आपके पास आया हूँ। राजा की इस प्रकार कष्टपूर्वक बात को सुनकर महर्षि ने कहा, हे राजन, यह युग सर्व युगों में श्रेष्ठ है, कारण कि इस युग में धर्म चार पदों से वर्तमान है। इसमें तपस्या आदि धर्म कार्य ब्राह्मण ही कर सकते हैं, अन्य जाति नहीं कर सकती। इस समय तुम्हारे राज्य में एक शूद्र घोर तपस्या में कटिबद्ध है। इसी दोष के कारण तुम्हारे राज्य में वर्षा नहीं हो रही है। अतः अपने राज्य और प्रजा के कल्याण के लिए उस शूद्र तपस्वी का वध कर दीजिए। राजा ने कहा, हे मुनि, इस प्रकार निरपराध शूद्र तपस्वी को भी मैं मारने में असमर्थ हूँ। अस्तु आप और कोई दूसरी युक्ति बतलाइए जिससे मेरे राज्य का कष्ट मिट जावे। तब मुनि ने कहा, अगर यह बात है तो तुम आषाढ़ मास के शुक्ल पक्ष की पद्धा नामक एकादशी का व्रत करो। यह व्रत अत्यंत ही महात्म्यशील है और इसके करने से तुम्हारे राज्य का सब कष्ट दूर हो जाएगा। इस व्रत को तुम अपनी सब प्रजा के साथ प्रेम पूर्वक करो। इस प्रकार मुनि की आज्ञा सिरोधार्य करके राजा अपने घर चला आया और सब प्रजा सहित आषाढ़ मास के शुक्ल पक्ष की पद्धा नामक एकादशी का व्रत प्रेम पूर्वक किया। उस व्रत के प्रभाव से राजा के राज्य में उत्तम वृष्टि हुई और पृथ्वी जल से परिपूर्ण हो गई। भगवान की कृपा से प्रजा कष्ट मुक्त हो गई। इसलिए इस व्रत को सभी मनुष्यों को करना चाहिए। यह व्रत मुक्ति को प्रदान करने वाला एवं अत्यंत ही पुण्य फल को देने वाला है। इसको पढ़ने और सुनने से मनुष्यों के घोर से घोर पाप नष्ट हो जाते हैं। इस प्रकार कथा पूर्ण हुई। हे नारायण, हमारी व्रत कथा में जो त्रुटि हो उसे क्षमा करिएगा। अब हम जान लेते हैं इस व्रत को कब रखा जाएगा और इस व्रत के पारने का समय क्या होगा।
आषाढ़ मास के शुक्ल पक्ष की एकादशी तिथि 16 जुलाई सन 2024 दिन मंगलवार को रात्रि में आठ बजकर तैंतीस मिनट पर शुरू होगी और इसका समापन 17 जुलाई सन 2024 दिन बुधवार को रात्रि में नौ बजकर दो मिनट पर होगा। उदया तिथि के मुताबिक हम 17 जुलाई सन 2024 दिन बुधवार को इस एकादशी का व्रत करेंगे। देवशयनी एकादशी व्रत का पारण हमें 18 जुलाई सन 2024 दिन बृहस्पतिवार को सुबह छः बजकर बारह मिनट से सुबह आठ बजकर बयालीस मिनट के बीच में किया जाएगा। हम सभी को भी एकादशी का व्रत करना चाहिए। अब मिलते हैं दूसरी एकादशी व्रत कथा के साथ। ओम नमो भगवते वासुदेवाय।